फ्रेंड्स, मैं Sarika, welcome back to my channel. Friends, सबसे पहले आप सभी को दीपावली की शुभकामनाएँ और इसके बाद मैं वीडियो को स्टार्ट करती हूँ। यहाँ आप देख सकते हैं गम्फ्रेना के फ्लावर जो कि काफ़ी सुंदर से फ्लावरिंग दे रहे हैं। और फ्रेंड्स, अभी हमारे यहाँ तेज़ धूप हो रही है, इसलिए मुझे पानी बीच-बीच में डालना पड़ता है। आप देख सकते हैं कि सारे जितने भी पौधे हैं वो भीगे हुए से हैं, गीले गीले से हैं, क्योंकि मैंने अभी वाटरिंग करी है, क्योंकि पत्तियाँ लटकने लग जाती है अगर हम ध्यान नहीं पा, दे पाते हैं थोड़ा सा। तो आज हम बात करने वाले हैं Chrysthemum प्लांट के बारे में। और फ्रेंड्स, इस प्लांट में अगर आपने अभी तक कुछ काम नहीं किए हैं तो आप ज़रूर कर लीजिएगा। और क्या-क्या काम हमें अपने Chrysthemum के प्लांट में करने हैं, इसके लिए वीडियो को आप लास्ट तक देखते रहिए। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा। तो फ्रेंड्स, ये जो Chrysthemum के प्लांट होते हैं इनको कटिंग से ग्रो करना बहुत ही आसान होता है और सबसे अच्छा सीज़न होता है बारिश का। बारिश के सीज़न में अगर आप इसकी कटिंग लगा लेते हैं तो ये विंटर तक के आपको फ्लावरिंग भी देने लग जाता है। तो ये बहुत ही अच्छा प्लांट होता है, बहुत अच्छे प्यारे प्यारे फ्लावर आते हैं और साथ ही इसमें जो फ्लावर होते हैं इनकी भीनी भीनी जो खुशबू होती है ना वो बहुत ही अच्छी लगती है। तो इस प्लांट को आप ज़रूर घर के गार्डन में ऐड करिएगा। तो चलिए देखते हैं कि हमें इसके प्लांट में कौन-कौन से ध्यान रखने वाली बातें करना है या क्या-क्या काम करना है। तो सबसे पहली बात कि अगर आपके घर पे Chrysthemum के प्लांट पुराने रखे हुए हैं तो आप इनके मिट्टी को ज़रूर चेंज कर दीजिए, क्योंकि मिट्टी में खाद की कमी होने लग जाती है तो पौधे की पत्तियाँ वगैरह भी छोटी होने लग जाती हैं, अच्छे से ग्रोथ नहीं करता है पौधा। इसलिए आप अपने पौधे को रिपोर्ट कर दीजिए। मिट्टी में खाद, नीम खली और फंगिसाइड पाउडर ज़रूर डाल करके बनाइए और वेल ड्रेन बनाने के लिए इसमें सैंड या रेत ज़रूर मिला दीजिए, तो आपके पौधे की मिट्टी बहुत अच्छे से तैयार हो जाएगी। साथ ही आप अपने पौधे को आपने अभी तक तो कहीं भी रखा होगा, पर विंटर में फ्लावरिंग होती है, इसलिए इसे आप फुल सनलाइट में लाकर रख दीजिए। इसके बाद आप ध्यान देंगे कि आपके पौधे में नीचे की तरफ से कुछ पत्तियाँ सूख जाती हैं जिन पर हम ध्यान नहीं दे पाते हैं, तो ऐसी पत्तियों को आप ज़रूर हटा करके निकाल दीजिए, क्योंकि आप निकाल देंगे, अगर नहीं निकालते हैं तो इनमें गीला पत्तियाँ गीली रह जाती हैं वाटरिंग करते समय, तो फंगस लग सकता है पौधे में या नीचे से पौधा ख़राब हो सकता है। तो ऐसी पत्तियों को आप ज़रूर हटा दीजिए। प्लांट में किसी तरह से कीड़े ना लगें इसके लिए आप नीम ऑयल का स्प्रे ज़रूर करिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कुछ पौधे हैं जिसमें बर्ड आना स्टार्ट भी हो चुकी हैं। तो सबसे पहली बात कि अभी अगर आप बर्ड से फ्लावरिंग ले लेंगे ना तो फिर आपको आगे चल कर के फ्लावर कम ही मिलेंगे Chrysthemum के प्लांट में, इसलिए इनके जितनी भी बर्ड्स आ रही हैं उनको आप कट करके हटा दीजिए और इनका बिल्कुल लालच मत करिए, क्योंकि आप खुद देखेंगे कि जब आप पिंचिंग करते हैं तो आपका पौधा ज़्यादा अच्छे से ग्रोथ करता है और फ्लावरिंग भी अच्छी करता है। इसलिए आप इनकी बड को तोड़कर हटा दीजिए। और अगर आपके प्लांट में बड नहीं भी आई हैं तो भी आप एक बार तो ज़रूर पिंचिंग कर दीजिए, क्योंकि अभी टाइम है प्लांट के ग्रोथ करने का, और ग्रोथ करेगा और इसमें उसके बाद जब बर्ड्स आएंगी तो आप खुद ही देखेंगे कि बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में बर्ड आएंगी और फ्लावरिंग भी बहुत अच्छे से प्लांट करेगा। तो फ्रेंड्स, आप अपने प्लांट्स पे अच्छे से ध्यान दीजिए थोड़ा सा, और किसी भी तरह का लिक्विड फर्टिलाइज़र भी आप डाल सकते हैं इसमें। सबसे बड़ी बात कि अब आप इसको फुल सनलाइट में रख दीजिए प्लांट को। थोड़े ही दिन में देखेंगे कि आपका प्लांट काफ़ी अच्छे से ग्रोथ लेगा और बहुत अच्छे से इसमें फ्लावरिंग आपको देखने को मिलेगी। तो बस फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा मेरे चैनल को। तब तक के लिए बाय।